नमस्कार, मा पूजा श्रेष्ट आर्थिक अव्यान समचार मा स्वाग च्छ, शुरुगराउं मुख्य खबर बाट 4-6 स्थानिय तह मा पूर्ण विद्यूति करन, मदेश प्रदेश मा सबय भन्दा बड़ी रक करनाली मा सबय भन्दा कम विद्यूति करन बैंक में फर्कीन थाले निशेप करजा विस्तार धेरे हुदा सीडी रेश्यो मा भने दबाब बिर्गंज को वेपार घाटा 3-4 अर्व, निकासी वेपार घटे काले वेपार असंतुलन बड़ियो अब समचार विस्तार मा नेपाल विद्यूत प्राधिकरण को तथ्यां करनुसार नेपाल का 7-3 इस्थानिय तह मद्य 4-6 इस्थानिय तह पूर्ण विद्यूतिकरण भएका सन 22 22 इस्थान्य तह मा आंचेक रूप मा विद्धूतिकरण भए का च्छन बने 35 इस्थान्य तह मा निपाल विद्धूत प्रादिकरण ले विद्धूत पुर्यावन सके को साइना प्राधिकरण ले मुलुक भरी का इस्तान्य तहका गउपालिकार नगरपालिका वड़ा सम्म को बिस्तित अध्यन गरी तयार पारे को विदुतिकरण तथ्यांका अनुसार कुल जन संख्या को 92.5 एक प्रतिशत मा विदुत को पहुच फुगे को सा 92.3,7 प्रतिशत राष्टर ग्रिट बाट र सुन्य दस्मलब 1,4 प्रतिशत ले ग्रिट भंदा बाहिर बाट विदुत पाएका सन् सवेवन्दा बड़ी मव्दे प्रतिश मां 99.95 रा सवेवन्दा कमकर्नाली प्रतिश मां 56.79 प्रतिशत विदुतिकरण भएक सा एक नम्मर प्रतिश मां 91.2 तीन प्रतिशत बागवता बाति मां 97.70 4差ठ्ब गंड़की माँ 97.76 प्रतिशत, लुम्बीनी माँ 96.73 प्रतिशत र सुदिरपश्चिम प्रदेश माँ 78.85 प्रतिशत विद्युदिकरन भये को सा चालू आर्थिक बर्षको सुरू देखी बैंक बात बाहिरेको निश्चेप पुन्ह बैंकिंग प्रणाली माँ फर्की न थालेको सा नेपाल बैंकर संक तथ्थार नुसार चालु आर्थिक बरस का भदाव पहिलो साथा सम्म, बानिजय बैंको निश्चयप माँ ठोरे सुधार देखियेका सा असार मशांतमा बाणेजय बैंक हरुमा कुल 45 खरब 41 ओर्बर रुपईया निशे परहिकमा भदव 3 गत सम्मामा एक कर्प 16 ओर्बर रुपईयां ले धटे रँ 44 खरब 25 ओर्बर रुपईया काएम भव़धि一樣 बदाव तीन देखी दस कते सममा भने बानिजय बैंकर को निचेप एकाउन्न कर रुपाईयां ले बड़ेको संगले जानकारी दियेको श नेपार व्रास्ट बेंका जक्ट गुणाक कर भत्च आर्थिक बर्षको अंत्यमा सरकारले निर्मान बेबसाईलाई गरेको भुखतानी का कारण साउन्मा निश्येव घटेको र उक्त रकम बिस्तारे बजार बात्च बैंकिंग प्रणाली मा फर्कीन थालेको बताऊं सन्ग आर्थिक बर्षा लागे संगई बैंकरुले करजा लगानी गरना थालेका सन्ग साउन्को पहिलोर दोस्रो साथा बाणी जे बैंकर को करजा प्रभा घटा आये पनी 30 साथा देखी बढ़ना थालेको साउन्मा 11 अर्ब रुपईया करजा बिस्तार गरेका बैंकर ले भदव पहिलो साथा एक अर्ब तीहत्तर करोड र दोस्रो साथा एक अर्ब तीस करोड रुपईया लगानी गरेका सन्ग बैंकर्डे निश्चेप ब्रुद्धी को तुला नामा करजा बिस्तार धेरे करे पछी बैंकरु लाइक करजा निश्चेप सीडी अनुपात्मा भने दबा संका अनुसार भदव 10 कते बांडी जब बैंक करोको अउसस सीडी रेशियो अठासी दस मलब चार दुई प्रतिशत साउन मा तीन ओत्रा बैंक को सीडी रेशियो नब्ब प्रतिशत भन्दा माथी र तेस बाहेक अधिकांच अको नब्ब प्रतिशत हारा हारे माई शा आयत निर्यात परिमाण का अधार मा मुख्यना का बिर्गंज बात मात्रे एक महिना मा 43 अर्वर रुपईया भन्दा बड़ी बेपार घाता भाएक हो बिर्गंज बन्सार कारेले का अनुसार चालो आर्थिक बर्षा 2089 को साउनमा 43 अर्वर रुपईया बराबर को बेपार घाता भाएक हो चालो आर्तिक बर्स को पहिलो महिना को वेपार घाता गता आर्तिक बर्सा 2078 को स्वोही अवदी को तुला नामा 7 प्रतिशत बड़ी हो गता आर्तिक बर्सा को साउन मा 40 और चालिस करे रुपईया वेपार घाता थियो गतब महिना अगीलो बर्षा को सोही महिना को तुलनामा आयद भने खटे को सौप निकासी बेपार स्वात्ते घटे काले बेपार असन तुलन बड़े को भनसार को तथ्यां कले देखाये को सौ बिर्गंज नाका बाठ निकासी हुने बस्तु को अग्र स्थान मा प्रसोदित खाने तेल रहे को मा केही महिना देखी येसको निकासी खस किये को सौ गतबर्षा तेल को निकासी ले निर्यात मा केही भर थे गरे पनी चालू बर्षा मा यो सहुलियत बंदब है को सौ नेपाल का तेल उद्योगीले तेस्ड्र मुलुक बात अर्धर प्रसोध divers तेल ल्यायर यहां प्रसोधन गरी भारत निकास कंड़ियाय का थे भारत ले आफनो देश मां तेल आयत्मां ऊच्छादर को सीमा सूलक ल्यायका ले नेपाल बात निकासी संभव होयका थे नेपल का उद्योगी ले भंसार सहुलियत मा निकासी गर्दे आएका थे, पचलो समय भारत ले आंतरिक बजार मा तेलको मुल्य नियंद्रन गर्ण आयत मा सीमा सुलक सुन्य देखी, दुई दस्मला 5 प्रतिशत मा झारे पशी, नेपाल बात निकासी करीब ठप पजस्त भाय की अहले, आर्टिक अव्यान समच्वार हर देगानो हला, नमस्कार झाल झाल